नमस्कार मैं हूँ अमिताब बच्चन आज मैं आप सबसे एक बहुत ही ज़रूरी बात करना चाहता हूँ देखे हमारा देश करोना वाइरस से जूज रहा है और आप सब को इस लडाई में एक बहुत ही महत्व पूर्ण भूमी का निवानी है क्या आप जानते हैं कि हाल ही में चीन के विशेशग्यों ने ये पाया है कि करोना वाइरस मानव मल में कई हफ़तों तक जिन्दा रह सकता है करोना वाइरस का मरीज पूरी तरह से ठीक भी यदि हो जाए तब भी कुछ हफ़तों तक उसके मल में करोना वाइरस जिन्दा रह सकता यदि ऐसे किसी व्यक्ति के मल पर कोई मक्की बैठ जाए या फिर वो मक्की फल, सबजियां या खाने पर बैठ जाए तो ये बिमारी और फैल सकती है इसलिए ये बहुत ही आवश्यक है और महत्पूर्ण भी कि हम सब करोना वाइरस से लड़ने के लिए उसी तरह एक जन आंदोलन बनाए जैसे हमने प्रदान मंत्री जी के नेत्रित में सवच भारत मिशन को जन आंदोलन बनाकर भारत को खुले में शौच से मुक्त बनाया था और सुनिए जिस तरह हम सबने मिलकर हमारे दो बून जिन्दगी के अभियान में शामिल होकर कि भारत को पोलियों से मुक्त किया था मेरा आप सब से हाज जोड़कर यही निवेदन है कि करोना वाइरस को रोकने में आप देश का सहयोग इन तीन कारियों के द्वारा करें पहला अपने शौचाले का डियमत रूब से इस्तमाल करें और खुले में शौच के लिए बिलकुल ना जाएं दूसरा सोशल डिस्टंसी यानि सामाजिक दूरी समाज से दूरी बनाए रखें और केबल किसी आपात काली निस्तिती हो या किसी अमर्जनसी हो तभी आप घर से बाहर निकले जाएं तीसरी बात दिन में अनेक बार अपने हाथों को साबन से कम से कम बीस सेकंड तर दूएं और अपनी नाक आख मूँ को बिलकुल नच्चुएं करोना वारिस को हराने के लिए हमें याद रखना होगा कि दरोजा बंद तो बिमारी बंद शोचाले का इस्तमाल कीज़े हर कोई हर बोस हमेशा बहुत बहुत नहीं आपको नमस्का